हेलो एवरीवन, आज हम Sleepy Classes में डिस्कस करेंगे National Parks of Assam के बारे में। अब Assam is a very very important state, not only with respect to the biodiversity but also with respect to the exam. तो हमारे लिए ये टॉपिक डिस्कस करना बहुत ही पर्टिनेंट है इस टाइम पे। अब जब हम ASSAM की बात करते हैं तो ASSAM में सेवन नेशनल पार्क्स मिलते हैं, which are second highest in number only after Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में ग्यारह मिलते हैं, ASSAM में सात मिलते हैं, राइट। उसके अलावा अगर हम इस लिस्ट में यूटीज भी इंक्लूड करें तो फिर ASSAM थर्ड नंबर पे आ जाता है, क्योंकि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में भी नौ नेशनल पार्क्स हैं। In fact Assam is a part of Indo Burma biodiversity hotspot. देखिए, जब हम अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं ना, अरुणाचल प्रदेश, भूटान, नेपाल, ये जो है ये पार्ट है ईस्टर्न हिमालयन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का, which is actually Himalayan biodiversity hotspot only. लेकिन Assam is a part of Indo Burma biodiversity hotspot, तो इसमें नहीं कंफ्यूज होना है। और ये एक रीज़न है कि यहाँ पर प्रोटेक्टेड एरियाज बहुत ज़्यादा मिलते हैं और सात तो नेशनल पार्क्स ही मिलते हैं, which is the second highest in the country after Madhya Pradesh as far as the states are concerned. So आइए इनके बारे में और जानते हैं। शुरू करने से पहले आज हम एक online free mock test conduct कर रहे हैं and it would be available ten A M onwards until midnight. आप कभी भी बैठ सकते हैं और इस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं and it is completely free of cost. आप एक बार अटेम्प्ट कर लेंगे तो कल आपको सॉल्यूशंस का पीडीएफ भी अवेलेबल करवा दिया जाएगा and you can also get to know your AIR, All India Rank. So do attempt this mock test. Prelim से पहले हमें कोशिश करनी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करें। ये मॉक टेस्ट भी उसी लाइन में हमने कंडक्ट करवाया है। उसके बाद हमारा रैपिड रिविजन कोर्स चल रहा है। Now as the name suggest it is a revision course. ये जो कोर्स है ये लाइव है, लेकिन इसमें अगर हम बात करें तो हमारे कुछ subjects like environment, S N T, polity हो चुके हैं। ज्योग्राफी चल रहा है, आज ज्योग्राफी का सेकेंड डे है जिसमें हम सारे स्टैटिक कंपोनेंट्स को रिवाइज करेंगे। At the same time economy, history और आईआर अभी पढ़े हैं। तो अगर आप इसे आज ज्वाइन करते हैं, it is priced at three thousand rupees only when you use the code SLEEPYCL. तो आज आप ज्योग्राफी की लाइव क्लास तो अटेंड कर ही पाएंगे, आने वाली लाइव क्लासेस भी आप अटेंड कर पाएंगे। एट द सेम टाइम जो क्लासेस हो चुकी हैं उनको आप रिकॉर्डेड वे में देख सकते हैं at a higher speed, right. उसके बाद अगर आपको कॉम्प्रीहेंसिव कोर्स चाहिए तो आप हमारा क्रैश कोर्स भी ले सकते हैं। उसके prices have also been slash to four thousand. अब इसमें क्या है कि आपको हर सब्जेक्ट का डिटेल्ड कंटेंट तो मिलता ही है, एट द सेम टाइम आपको full length test, mentorship, You have access to a selected candidate जिनसे आप मेंटरशिप ले सकते हैं। आप एकेडमिक मेंटर से अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। सी सैट की मास्टर क्लास आपको मिलती है, एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस के लिए मिलते हैं। और अगर it gets too overwhelming at this time तो आप एक सब्जेक्ट भी अलग से खरीद सकते हैं, that is priced at triple nine. And आप सिर्फ पी डी एफ्स देखिए, अगर आपको वीडियो देखना ओवरवेलमिंग लग रहा है तो आप पी डी एफ्स भी देख सकते हैं, totally up to you. And finally अगर आप कंटेंट अभी नहीं भी फॉलो करना चाहते तो प्लीज़ फुल लेंथ टेस्ट ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए। आप चाहे हमारे इंस्टीट्यूट से ले सकते हैं, कहीं और से ले सकते हैं, but please do attempt these full length test. अगर आपका पढ़ने का बिल्कुल भी मन नहीं है, do attempt them at least, right? Okay, तो जब हम ASSAM की बात करते हैं, ASSAM में हमें सेवन नेशनल पार्क्स और सेवनटीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मिलती हैं। अब यहाँ पर ना दो बायोस्फीयर रिजर्व्स मिलते हैं। Assam is one state where you have two biosphere reserves. उसके अलावा हमारे पास मध्य प्रदेश है जिसमें तीन बायोस्फीयर रिजर्व्स मिलते हैं, पन्ना, पंचमरी और अचानकमार अमरकंटक, और ये तीनों ही मैप का पार्ट है। जबकि ASSAM में जो दो मिलते हैं, DIBRU SAIKHOWA और MANAS, ये दोनों ही मैप का पार्ट नहीं है, राइट। फिर उसके बाद इंडिया में सात natural UNESCO world heritage heritage sites मिलती हैं, उसमें से दो एक स्टेट में मिलेंगी which is ASSAM, और वो दो साइट्स कौन सी हैं? KAZIRANGA और MANAS. उसके बाद एक रामसर साइट है, only one Ramsar site and that is Deepor Beel. Beel is the name, Assamese name for a lake, तो वो यहाँ पर आपको मिलती है। उसके बाद यहाँ पर आपको चार टाइगर रिजर्व्स मिलते हैं। सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व्स आपको मध्य प्रदेश में मिलते हैं और यहाँ पर आपको चार मिलते हैं, ORANG, NAMERI, KAZIRANGA, MANAS. इसके लिए कीवर्ड है मंक या एक्रोनिम है मंक, ठीक है। और MANAS और KAZIRANGA नेशनल पार्क्स है, टाइगर रिजर्व है और नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। और जो MANAS है वो तो बायोस्फीयर रिजर्व भी है, राइट। उसके बाद पांच एलिफेंट रिजर्व्स मिलते हैं which are the highest in country. Total हमारे पास 33 एलिफेंट रिजर्व्स है, जो थर्टी थर्ड है वो भी रिसेंटली नोटिफाई किया गया था, तेराई इन यूपी। एंड पांच आपको ASSAM में मिलते हैं और तमिलनाडु में मिलते हैं, so highest in the country. और 46 इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज मिलते हैं। Now these important bird areas are also known as important bird and biodiversity areas notified by BNHS and Bird Life International. So Assam is very very important with respect to biodiversity and protected areas. इस वीडियो में हम फोकस डालेंगे नेशनल पार्क्स पे। तो हमारे पास सात नेशनल पार्क्स हैं। सबसे पुराना KAZIRANGA है, सबसे बड़ा भी KAZIRANGA है। उसके बाद लेटेस्ट जो नोटिफाई किए गए हैं वो है RAIMONA और दिहंग पटकई।
और जब हम देखते हैं ना, so we start from the western most. Western most में हमारे पास रायमोना आता है, फॉलोड बाय मंक, ठीक है, Manas, ORANG, NAMERI, KAZIRANGA, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है देहंग पटकाई और उसके बाद आता है DIBRU SAIKHOWA। तो अगर आपसे यूपीएससी ने ही पूछ लिया कि वेस्ट टू ईस्ट अरेंज कीजिए तो ये है आर मंक्ड, राइट। अब अगर हम रायमोना की बात करें ना, अब कोई भी नेशनल पार्क आप डिस्कस करोगे तो आपको ना पहली चीज़ ये पता होनी चाहिए कि वहाँ पे वेजिटेशन कैसी है। अब वेजिटेशन के बारे में तो क्लैरिटी है कि यहाँ पर आपको tropical rain forest, tropical deciduous forest, grasslands mostly मिलते हैं ASSAM स्टेट में। उसके बाद हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है रिवर्स कौन से मिलते हैं, राइट, रिवर्स और यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी कौन सी मिलती है जो हमें याद करनी है, जो यूपीएससी पूछ सकता है, ठीक है। सो रायमोना जो है ना, यहाँ पर रायमोना है और यहाँ पर ना आपको एक रिवर मिलता है Sankosh river, which is actually a tributary of Brahmaputra. अगर आप ये देखोगे ये ब्रह्मपुत्रा जा रहा है, सो, संकोश यहाँ पर कहीं है, ऊपर से आता है और फिर ब्रह्मपुत्रा को ज्वाइन कर लेता है। तो इस रिवर, इस नेशनल पार्क के वेस्टर्न साइड पे आपको मिलता है संकोश रिवर और ईस्टर्न साइड पे मिलता है Saralbhanga, and both of these are tributaries of Brahmaputra, ठीक है। सो इधर आपको मिल रहा है संकोश, इधर सरल भंगा, बीच में रायमोना, और इसके साउथ में एक रिवर मिलता है पेकुआ रिवर, ठीक है। और ये जो रायमोना है ना, ये ऊपर की तरफ है, ठीक है, it shares it boundary with Bhutan, ठीक है। भूटान का एक फिफ्सो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है एंड जिग्मे सिंह में वांगचुंग नेशनल पार्क है, उसके साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। और यहाँ पर ना आपको गोल्डन लंगूर मिलता है। Golden langur is also known as Gee's golden langur, क्योंकि ये ईपीजी ने डिस्कवर किया था। अब जब हम गोल्डन लंगूर की बात करते हैं तो गोल्डन लंगूर एक लंगूर है जो आपको north eastern part of the country specially Assam में मिलता है। और ASSAM में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है Chakrashila wildlife sanctuary, which is dedicated for golden langur. In fact जो रायमोना है ये आपको बोडोलैंड रीजन में मिलता है, तो langur is also a mascot of Bodoland region, ठीक है। सो ये एंडेंजर्ड है एंड साइट्स अपेंडिक्स 1 है, right. So this is about golden langur. तो गोल्डन लंगूर रायमोना में मिलता है, चक्रशिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो थोड़ी नीचे है, which is dedicated to golden langur, right, clear. उसके बाद हम आते हैं Manas, क्योंकि हमारा क्या था आर मंक डी डी, तो हमने उसी में इसको अरेंज किया है। अब Manas हम नेशनल पार्क तो है ही, ये सारे नेशनल पार्क्स हैं। उसके बाद हमने करा था दो नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है, KAZIRANGA और Manas. चार टाइगर रिजर्व्स हैं, Manas उनमें से एक है। It is also an elephant reserve and it is also a biosphere reserve along with DIBRU SAIKHOWA, but not under map.
अब अगर हम MANAS की बात करें ना, MANAS भी अगर आप मैप पे देखते हो तो जो MANAS है ना, this is MANAS, ठीक है। MANAS is very much contiguous with Bhutan, ठीक है। नीचे इंडिया में MANAS है, MANAS नेशनल पार्क, ऊपर भूटान में रॉयल MANAS नेशनल पार्क है। और इन दो, दो कंट्रीज़ में, इंडिया और भूटान में जो बाउंड्री है वो MANAS रिवर ही बनाता है। So MANAS river is an important river of MANAS National Park and like I said it is contiguous with Royal MANAS National Park. In fact ना यहाँ पे ट्रामका बना था, ठीक है। Now this Tramka is actually an uh, collaboration between India and Bhutan for the conservation of tigers, क्योंकि टाइगर्स तो इंटरनेशनल बाउंड्रीज नहीं समझते, तो दोनों में टाइगर्स मिलते थे, तो उसके लिए दो कंट्रीज ने एक कोऑपरेशन uh, के लिए ये एसोसिएशन बनाई थी। And then it is also a tributary of Brahmaputra river. यहाँ पर जितने भी रिवर्स हैं सब ब्रह्मपुत्रा के ही ट्रिब्यूटरी हैं। अब उसके बाद ना जैसे जैसे ये प्लेन्स में जाता है ये स्प्लिट हो जाता है बेकी एंड बोल कडूबा रिवर में। If you can remember it's okay, otherwise आप इसको छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पर ना आपको मिलता है गोल्डन लंगूर, ठीक है। यहाँ पर ना viable population of pygmy hog मिलती है। पिग्मी आपको पता है छोटे लोगों को पिग्मी कहते हैं, and hog is for pig, so it is actually world's smallest pig. ये आपको सबसे ज़्यादा MANAS में मिलता है, ठीक है। उसके अलावा गोल्डन लंगूर, ASSAM में गोल्डन लंगूर मिलता है, हिस्पिड हेयर, ठीक है, वो मिलता है, और ASSAM रूफड टर्टल मिलता है, राइट। अब pygmy hog, hispid hare, Assam roofed turtle, all of these are endangered. ये सब इंडेंजर्ड हैं। This is pygmy hog. इसके ऊपर ना एक पिग्मी हॉग सकिंग लाउस होता है या sucking lice, which is a parasite of pygmy hog. और क्योंकि पिग्मी हॉग इतना कम रह गया है तो ये जो सकिंग लाउस है which is dependent on pygmy hog, ये भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है अब, right. So this is your MANAS. उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है ORANG. ORANG is located at the northern bank of Brahmaputra, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर देखो, अब हमें ना यही याद रखना है, जब हम MANAS की बात करते हैं तो MANAS में मेन रिवर MANAS है, ठीक है। अगर हम RAIMONA की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे पास डिफरेंट रिवर्स हैं, संकोश है, सरल बंगा है, पेकुआ है। यहाँ पर जब हम ORANG की बात करते हैं ना, तो ORANG is on the northern bank of Brahmaputra only. ये ब्रह्मपुत्रा जा रहा है, ये इसका नदरन बैंक है नॉर्थ की साइड पे, वहाँ पे ORANG है, ठीक है। सो ORANG इंपॉर्टेंट है। ORANG बहुत ही छोटा नेशनल पार्क है और यहाँ पर भी ना आपके पास one horned rhino, pygmy hog, elephants, white buffalo और टाइगर्स मिलते हैं। देखो जब हम KAZIRANGA की बात करते हैं ना, तो KAZIRANGA में हमारे पास ना बिग फाइव मिलते हैं, पांच बड़ी बड़ी स्पीशीज, जिनमें से एक है one horned rhinoceros, tigers, elephant, water buffalo, wild water buffalo and swamp deer. Swamp deer is barasingha. अब इसमें ना जो वन हॉर्न राइनो है और जो स्वैम्प डियर है ये वनरेबल है, बाकी तीनों एंडेंजर्ड है। पहले तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। उसके बाद जो स्पीशीज़ यहाँ पर मिलती है ना, वही स्पीशीज़ आपको ORANG में भी मिलती हैं। इनफैक्ट कहीं कहीं जगह पे तो ORANG को मिनी KAZIRANGA भी लिखा जाता है, क्योंकि छोटा साइज है तो इसलिए उसको मिनी KAZIRANGA भी कहा जाता है। तो वही स्पीशीज़ जो आपको KAZIRANGA में मिलेंगी वही आपको ORANG में मिलेंगी, जैसे wild water buffalo is also endangered. तो हमने जितनी भी स्पीशीज़ करी है ना, all of them are endangered, ठीक है, except your one horn rhinoceros which is vulnerable. उसके बाद NAMERI आता है। अब NAMERI क्या है? NAMERI अरुणाचल के साथ बाउंड्री शेयर करता है, Pakhui wildlife sanctuary of Arunachal. और यहाँ पर हमारे पास जो रिवर है, जो लाइफ लाइन है NAMERI का, that is जिया भरोली, ठीक है, जिया भरोली। सो NAMERI में कुछ और याद ना आए, जिया भरोली ज़रूर याद कर लीजिए, right. So that is there. So this is your Nameri National Park sharing boundary with Arunachal. So MANAS sharing boundary with Bhutan, ठीक है, NAMERI विद अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद नेक्स्ट KAZIRANGA आता है। KAZIRANGA is a national park, a world heritage site, a tiger reserve and an elephant reserve, ठीक है, जो हमने MANAS के लिए किया था वही सब कुछ है, except KAZIRANGA is not a part of biosphere reserve, it is not declared as a biosphere reserve. अब KAZIRANGA में गज उत्सव ऑर्गेनाइज किया गया था to mark 30 years of project elephant, तो ये चीज़ आपको नहीं भूलनी है। और उसके बाद ना जब हम KAZIRANGA की बात करते हैं तो यहाँ के रिवर्स सबसे इंपॉर्टेंट ब्रह्मपुत्रा और उसकी ट्रिब्यूटरीज दीफ्लू, मोरा दीफ्लू एंड मोरा धनसिरी, ठीक है। सो दीफ्लू, मोरा दीफ्लू and Mora Dhansiri along with Brahmaputra. Then big five, big five में हमने कहा one horn rhinoceros, tigers, elephant, Asiatic wild buffalo and eastern swamp deer, ठीक है, ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। तीसरी चीज़ आपको ये याद रखनी है कि यहाँ पर ना आपको approximately two third population of one horned rhinoceros in the world मिलती है। Now one horned rhinoceros is also known as Indian rhinoceros, एक सींग वाला गेंडा इसे बोलते हैं और ये इसको इंडियन राइनोसरस भी कहा जाता है।
ठीक है, अब ये आपको दो सेवेंटी फाइव परसेंट इसकी जो पॉपुलेशन है वो आपको Kaziranga नेशनल पार्क में मिलती है। हाईएस्ट डेंसिटी आपको पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी में मिलती है जो कि ASSAM में है और एक वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है। तो सबसे ज़्यादा आपको टाइगर्स मिलते हैं यहाँ पर, अ, सबसे ज़्यादा not tigers but density of tigers यहाँ पर हाई है कंपेयर टू नॉर्थ ईस्ट। अब जब हम नॉर्थ ईस्ट देखते हैं ना, तो north east as a landscape is not performing great in terms of conservation of tigers, क्योंकि नंबर्स भी यहाँ पर घटे हैं compare to the previous, uh, estimation जो 2018 में सेंसस हुआ था और जो 2022 में हुआ था, उसमें नंबर्स घटे हैं। और यहाँ पर अगर हम टाइगर रिजर्व्स की बात करें तो मैनेजमेंट इवैल्यू, मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन करके जो मेट्रिक है उसमें भी north east has not performed up to the mark. तो टाइगर्स के केस में नंबर्स कम हुए हैं, बट वन हॉर्न राइनोसरस की कॉन्जर्वेशन में काफ़ी सक्सेसफुल रहा है। एंड उसके बाद ना यहाँ पर ईस्टर्न स्वॉम्प डियर की ऑलमोस्ट सारी पॉपुलेशन आपको मिलती है। अब ईस्टर्न स्वॉम्प डियर बारासिंगा, अब इसके अलावा ये आपको मिलता है गैंगेटिक प्लेन्स में और सेंट्रल इंडियन हाईलैंड्स में। In fact Kanha is known, Kanha national park in Madhya Pradesh is known for the conservation of barasingha, for reviving the numbers of barasingha. ठीक है, तो वहाँ पर मिलता है, दुधवा यूपी में मिलता है और उसके अलावा आपको Kaziranga में मिलता है। ठीक है, so this is your Kaziranga national park, right. So इसमें लाइक I said के बारासिंगा मिलता है, बारासिंगा इज ऑल्सो वनरेबल। तो वन हॉर्न राइनोसरस और बारासिंगा, बारासिंगा वनरेबल है जब हम बिग फाइव की बात करते हैं। ठीक है, और, अ, जैसे हमने बिग फाइव में वन हॉर्न राइनो करा, टाइगर, एलिफेंट्स, ठीक है, swamp deer, water buffalo, wild water buffalo, तो ये तीनों हमारे पास इंडेंजर्ड हैं, जबकि ये दोनों हमारे पास वनरेबल हैं। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। Then you have DIBRU SAIKHOWA, it is also biosphere reserve. अब DIBRU SAIKHOWA में भी रिवर्स हैं। अब यहाँ पे कौन से रिवर है? Lohit river, Lohit river and Dibru river. Now Lohit is again a tributary of Brahmaputra. अब DIBRU SAIKHOWA ना इसलिए फेमस है क्योंकि ना, अ, दो चीज़ें हैं। जब ग्रेट, अ, अर्थक्वेक आया था ऑफ ASSAM इन नाइनटीन फिफ्टीज़, तो DIBRU SAIKHOWA का बहुत पार्ट ना नीचे धंस गया और वो स्वॉम्प में कन्वर्ट हो गया। So it is the biggest salix swamp in the north eastern part of the country. Salix क्या होता है? एक तरह की स्पीशीज होती हैं, ट्रॉपिकल डेसिडुअस ट्रीज और श्रब्स होते हैं जो स्वॉम्पी एरियाज में ज़्यादा मिलती हैं। और जब हम मार्शेस और स्वॉम्प्स में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हम ये बोलते हैं कि स्वॉम्प्स में ना आपको ट्रीज ज़्यादा मिलती हैं कंपेयर टू मार्शेस। तो यहाँ पर ना आपको ट्रॉपिकल डेसिडुअस ट्रीज बहुत मिलते हैं, तो एक तो उस वजह से ये फेमस है। दूसरा ये फेमस है यहाँ पर ना माइनिंग की बात हो रही थी बट अभी उस पर स्टे लग गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको वाइल्ड हॉर्सेस मिलते हैं विच आर इंडेंजर्ड। ठीक है, सो ये है DIBRU SAIKHOWA, also a biosphere reserve. ठीक है, so this is like DIBRU SAIKHOWA, तो काफ़ी नीचे चला गया था ये, तो ये लोहित रिवर के साथ एसोसिएटेड है।
And this is your Dihing Patkai which is the last national park of today. इसमें भी ना coal and oil rich districts आती है, Dehing Patkai and even DIBRU SAIKHOWA। अगर एक पार्ट ASSAM का जहाँ पर कोल और ऑयल रिच डिस्ट्रिक्ट्स पे है कोई दो प्रोटेक्टेड एरियाज, तो ये है। उसके बाद यहाँ पर दिगबोई है which is the oldest refinery of Asia, and यहाँ पर लाइडो एक जगह है जहाँ पे ओपन कास्ट कोल माइनिंग होती है। So this is known for being coal and oil rich. फिर इसको ना जयपुर रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है, ठीक है, जयपुर रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। अब एक चीज़ रह गई, रिवर कौन सा मिलता है? दिहंग रिवर, ठीक है, दिहंग रिवर मिलता है। Dihing is the name of the river and Patkai is the hill जिसके फुट हिल्स पे आपको ये Dehing Patkai wild life sanctuary मिलती है। And then it is also known as Amazon of the East, क्योंकि जयपुर रेन फॉरेस्ट है तो एक तरह से काफ़ी डेंस ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यहाँ पर मिलते हैं। तो दिहिंग पटकाई को आप अमेजॉन ऑफ द ईस्ट बोल सकते हो या जयपुर रेन फॉरेस्ट बोल सकते हो, right. So these are the seven important protected areas of Assam. तो अगर मैं फिर से अगर आपके साथ रिवाइज करूं तो आपको ना एक चीज़ याद में रखनी है कि रिवर्स कौन से कौन से हैं। रायमोना में हमने पढ़ा संकोश, सरलभंगा और नीचे है पेकुआ। Manas में हमारे पास Manas रिवर है, ठीक है। उसके बाद Orang में हम ब्रह्मपुत्रा की बात करते हैं, it is on the northern bank of Brahmaputra. Obviously there are other rivers also involve, but main यही है, ठीक है। उसके बाद NAMERI में जिया भरोली, KAZIRANGA में ब्रह्मपुत्रा, दीफ्लू मोरा, दीफ्लू मोरा, धनसिरी। देन दिहांग पटकाई में दिहंग रिवर, ठीक है, और DIBRU SAIKHOWA में हमारे पास Lohit river which is again a tributary of Brahmaputra. और अगर आप बायोडाइवर्सिटी की बात करो तो यहाँ पर आपको बिग फाइव जो KAZIRANGA में मिलता है वही मोस्टली आपको Orang में तो एकदम वही मिलता है। उसके अलावा जो हमारे पास DIBRU SAIKHOWA है वहाँ पे आपको वाइल्ड हॉर्सेस मिलते हैं, अगर आप यहाँ पे इमेज में भी देखो। देन अगर हम बात करें गोल्डन लंगूर की तो वो आपको रायमोना में मिलते हैं, ठीक है। उसके अलावा KAZIRANGA और अगर हम बात करें Orang में तो वहाँ पर बिग फाइव आप कर सकते हैं। And then you also get Manas में pygmy hog, don't forget pygmy hog in Manas. And उसके बाद ना यहाँ पर आपको birds like Bengal florican which is also critically endangered, bustard, वो भी मिलती हैं। तो ये कुछ डिटेल्स थी regarding the protected areas of Assam, rather only focusing on the national parks of Assam. I hope this was a fruitful session for you. कोई भी डाउट है किसी भी तरह का आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो वो भी आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं या हमारे नंबर one eight double zero eight nine zero three zero four three पे कॉल कर सकते हैं। So that was all from my side. Thank you so much for listening to the lecture.